अक्सर दोस्तों आपने देखा होगा कि आप MS Word में जब भी टाइपिंग करते हैं, चाहे आप इंग्लिश में टाइपिंग करें या फिर हिंदी में टाइपिंग करें, जो भी शब्द आप टाइप करते हैं उसमें से कुछ शब्दों के नीचे इस तरीके से जिग जैग लाइन आपको बनी हुई मिल जाती है। और जब आप हिंदी टाइपिंग करते हैं तो लगभग सभी शब्दों के नीचे ये वाली आपको लाइन मिल जाती है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि MS Word में टाइपिंग करते वक्त आखिर ये लाइन क्यों आती है और कैसे हम इस लाइन को ठीक कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का GulabGuru computer स्मार्ट क्लास में। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप जरूर करिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि MS Word में टाइपिंग करते वक्त ये लाइन क्यों आती है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो भी शब्द आप लिखोगे अगर वो गलत होगा तो नीचे की साइड में ये लाइन आएगी, और अगर आप सही शब्द भी लिखोगे और वो शब्द जो है MS Word की डिक्शनरी में नहीं होगा तो उसके भी नीचे जो है ये इस तरीके से लाइन आएगी। और ये लाइन जो है दो तरीके की होती है, एक आपको रेड लाइन मिलेगी और दूसरी जो है ग्रीन लाइन मिलेगी। ग्रीन लाइन तब आती है जब आपके सेंटेंस में जो है गड़बड़ी होती है, और रेड लाइन तब आती है जब आपके वर्ड में जो है जो स्पेलिंग आपने लिखी है स्पेलिंग में गलती होती है, तब रेड लाइन आती है। और पूरे सेंटेंस में से अगर किसी सेंटेंस में आपने कॉमा नहीं लगाया है या फिर जो है एम की जगह इज लगा दिया है तो उस कंडीशन में जो है ग्रीन लाइन आ जाएगी। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर मैंने I is not a robot लिखा है, जबकि यहाँ पर I am not a robot रहना चाहिए, इसकी जगह एम रहना चाहिए। इसी तरीके से she are a good girl मैंने लिखा है, जबकि यहाँ पर she is a good girl रहना चाहिए, यानी यहाँ पर जो है ग्रामेटिकल एरर है, यानी इस सेंटेंस में कोई ना कोई मिस्टेक है जिसकी वजह से यहाँ पर ग्रीन लाइन आ रही है। और ये जो नीचे की साइड में रेड लाइन आ रही है तो इस स्पेलिंग में मिस्टेक है, ग्रामर में मिस्टेक नहीं है, इस स्पेलिंग में मिस्टेक है जिसकी वजह से यहाँ पर रेड लाइन आ रही है। तो बस यहाँ पर इस चीज़ को आपको समझना है कि ये लाइन तब आती है जब हमारे सेंटेंस में गड़बड़ी होती है या फिर जो हमने वर्ड लिखे हैं यानी जो शब्द लिखे हैं उसमें जो है कोई स्पेलिंग की मिस्टेक होती है तो ये लाइन आती है। अब सवाल ये भी बनता है कि ये हिंदी में तो कोई भी यहाँ पर जो है स्पेलिंग में मिस्टेक नहीं है, यानी हिंदी के जो शब्द हैं वो तो हमने बिल्कुल सही सही लिखे हैं, इसी तरीके से लिखे हुए थे होते हैं, तो इसके नीचे जो है क्यों ये लाइन आ रही है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि MS Word को हिंदी टाइपिंग के लिए नहीं बनाया गया है, MS Word को केवल और केवल इंग्लिश टाइपिंग के लिए बनाया गया है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर कुछ दिखाना चाहूँगा, जैसे मैं इसे सेलेक्ट करके यहाँ पर होम टैब पर जा करके अगर यहाँ से जो है कोई भी एक इंग्लिश का फॉन्ट लेता हूँ तो अभी के टाइम में आप देखोगे इंग्लिश के ये ये लेटर मिला करके ये शब्द बना है, और इंग्लिश में इन लेटर को मिला करके जो शब्द बनता है उसका कोई मतलब ही नहीं होता है, जिसकी वजह से ये रेड लाइन आ रही है। और इसके अलावा अगर आप जो है जब इसे सही करोगे तो वहाँ पर भी जो है आपको हिंदी का कोई भी जो है शब्द नहीं दिखाई देगा, जो कि मैं आगे आपको दिखाने वाला हूँ।
तो अगर आपका जो है हिंदी में इस तरीके से लाइन आ रही है और आपने हिंदी का जो शब्द लिखा है वो सही है, तो इतना आपको समझना है कि हिंदी के नीचे ये रेड लाइन आएगी ही आएगी, ठीक है। लेकिन अगर इंग्लिश के नीचे आ रही है तो वहाँ पर आपको एक ध्यान देना है कि अगर ग्रीन लाइन आ रही है तो ग्रामेटिकल एरर होगा, यानी इस सेंटेंस में कहीं ना कहीं आपने गलती करी होगी या फिर कॉमा नहीं लगाया होगा, फुल स्टॉप नहीं लगाया होगा, या फिर इज एम आर की जगह ये जो हेल्पिंग वर्ब होगा उसमें कुछ मिस्टेक कर दी होगी आपने। इसके अलावा अगर किसी वर्ड के नीचे, यानी कोई वर्ड आपने लिखा है इंग्लिश में और उसके नीचे जो है रेड लाइन आ रही है, तो इतना आपको समझना है कि इसकी स्पेलिंग में मिस्टेक है। जैसे कि यहाँ पर मैंने जो है computer लिखा है, लेकिन सी ओ की जगह मैंने ए डाल दिया है, ठीक है, ओ की जगह ए डाल दिया है, जिसकी वजह से यहाँ पर रेड लाइन आ गई है। तो यहाँ से आपको ये क्लियर हो जाना चाहिए कि रेड लाइन क्यों आती है और ग्रीन लाइन क्यों आती है, हिंदी में रेड लाइन क्यों आती है और इंग्लिश में रेड लाइन क्यों आती है, ये सारी चीज़ें यहाँ से आपको समझ आ गई होगी। अब जो है इसे सही कैसे करना है ये समझ लेते हैं। तो इसे जो है सही करने के लिए आपको जो है कहीं पर भी क्लिक कर देना है और इसके बाद रिव्यू टैब पर जाकर के स्पेलिंग एंड ग्रामर पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। अब ये देखिए बोल रहा है कि वह जो है यहाँ पर देखिए सजेशन में भी जो है इंग्लिश में ही वर्ड आ रहा है, हिंदी में नहीं आ रहा है, क्योंकि मैंने आपको बार बार यही बताया है कि हिंदी टाइपिंग के लिए MS Word नहीं बनाया गया है। जो भी शब्द यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं वो इंग्लिश में ही दिखाई दे रहे हैं, आप ये देख सकते हो। तो इसे जो है आप यहाँ पर इग्नोर वंस करके इसे इग्नोर कर सकते हो, यहाँ से रेड लाइन हट जाएगी। और इग्नोर ऑल कर दोगे तो जहां जहां पर वह लिखा होगा उसके नीचे से रेड लाइन हट जाएगी एक ही बार में। और ऐड टू डिक्शनरी कर दोगे तो ये जो आपने वह लिखा है ये MS Word की डिक्शनरी में ऐड हो जाएगा। इसके बाद जो है जब भी आप इस तरीके से वह लिखोगे इसके नीचे रेड लाइन नहीं आएगी। नीचे की साइड में ऑप्शन दिया है चेंज का, अगर आप चेंज पर क्लिक कर दोगे तो ये इससे जो है चेंज हो जाएगा। चेंज ऑल पे क्लिक कर दोगे तो जहां जहां पर आपने यह लिखा होगा सभी जगह जो है इससे ये चेंज हो जाएगा। और ऑटो करेक्ट पर क्लिक कर दोगे तो ये MS Word ऑटोमेटिक जो है करेक्ट कर देगा। तो यहाँ पर जो है इग्नोर ऑल पर हम लोग क्लिक करते हैं, देखिए इग्नोर होता हुआ चला जा रहा है। और अब जो है ऊपर का आप देखोगे सब का सब ऊपर वाले में से इग्नोर हो गया, ठीक है। इसी तरीके से आप चाहो तो इसे भी इग्नोर कर सकते हो। आपको जो है स्पेलिंग एंड ग्रामर पर क्लिक करना है, इग्नोर वंस पर क्लिक कर दोगे तो देखिए ये इग्नोर होता हुआ चला जाएगा। इसके बाद ये पूछ रहा है आपसे इग्नोर करने के लिए, तो आप इसको भी इग्नोर कर सकते हो। और एक और तरीका है इसे इग्नोर करने का या फिर इसे सही करने का, वो ये है कि जिस भी शब्द के नीचे ये लाइन आ रही है उस शब्द के अंदर क्लिक करिए, राइट क्लिक करिए और यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा इग्नोर का। आप इस पर इग्नोर पर क्लिक कर दीजिए, देखिए यहाँ से इग्नोर हो जाएगा। फिर इस पर क्लिक करिए, यहाँ पर क्लिक करिए, इग्नोर पर हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर जो है आप इसे सही करना चाहते हो तो राइट क्लिक करिए, यहाँ पर जो है सजेशन दे देगा कि इस तरीके से रहना चाहिए। आप इस पर क्लिक कर दोगे तो इसमें चेंज हो जाएगा। और आपको लगता है कि ये स्पेलिंग सही है तो आप इसे इग्नोर कर सकते हो। फिलहाल जो है हम इसे इसमें जो है चेंज कर देते हैं, हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये जो है उस तरीके से सही हो जाएगा।
इसी तरीके से यहाँ पर भी आने के बाद राइट क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए बता दिया है कि इज की जगह एम रहना चाहिए। तो हम क्या काम करेंगे, एम पर क्लिक करेंगे तो देखिए एम आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कोई भी जो है एरर नहीं है। इसी तरीके से यहाँ पर भी आने के बाद देखिए राइट क्लिक करते ही यहाँ पर बता दिया है कि इज रहना चाहिए, ना कि आर रहना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आर रहना चाहिए फिर भी ये गलत बता रहा है तो आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से जब आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर भी ये जो सजेशन में देगा कि इज रहना चाहिए। आप यहाँ पर भी क्लिक करके चेंज कर सकते हो, ये चेंज हो जाएगा कुछ इस तरीके से। इसके बाद ओके कर दीजिए। यहाँ पर जो है सारी जो एरर आ रहे थे, जो रेड लाइन ग्रीन लाइन आ रही थी, वो बिल्कुल सही हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको समझ आ गया होगा कि MS Word में टाइपिंग करते वक्त जो जिग जैग लाइन आती है वो क्यों आती है और किस तरीके से आप उसे हटा सकते हो। उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पे अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।